अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं रेस्टोरेंट में मिलने वाली खीर की रेसिपी। रेसिपी को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले खीर बनाने के लिए हमें दूध को पका लेना है। दूध को मीडियम हीट पर चलाते हुए पकाएंगे। दूध हमने दो किलो लिया है। हम आपको दो किलो दूध की खीर बनाकर दिखा रहे हैं। हमने पैकेट वाला दूध लिया है, आप चाहे कोई भी ले सकते हैं, रेगुलर मिल्क भी ले सकते हैं। तली से लगाते हुए इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। दूध में एक उबाल आ चुका है। अब इसमें चावल ऐड करेंगे। चावल को हमने मिक्सर में दरदरा पीस लिया है, बिल्कुल महीन पाउडर जैसा हमें नहीं बनाना है। चावल का टेक्सचर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जैसा कि हम आपको दिखा रहे हैं। अब थोड़े थोड़े करके चावल इसमें डालते जाएंगे और चम्मच से मिक्स करते रहना है। फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। थोड़े थोड़े चावल ऐड करने से इसमें लम्ब नहीं बनते हैं, तली में जलने का चांसेस भी कम हो जाते हैं, इक्वली मिक्स भी हो जाता है। तो इसलिए हमें थोड़े थोड़े ही डालने चाहिए और लगातार मिक्स करते जाएंगे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी भी थोड़ी थिक हो गई है। इसको पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। इसको साइड रख देंगे। अब एक पैन लेंगे। पैन में एक गिलास दूध को गर्म कर लेना है। अब इसमें ढाई सौ ग्राम खोया ऐड करेंगे। खोए की जगह आप कंडेंस्ड मिल्क या मिल्क पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तीनों से ही टेस्ट बहुत अच्छा आता है। खोए और दूध को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम पर इसको इस तरह से पकाएंगे जब तक कि इसका स्मूथी सा टेक्सचर ना बन जाए। इसको एक फाइनली मिक्सचर बना लेना है। दूध और खोया अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। वापस वही पतीला रखेंगे। अभी तक हमने इसमें सिर्फ दूध और चावल पकाए हैं। अब इसमें ये मिक्सचर ऐड कर देंगे। हल्के हल्के डालते हुए मिक्स करते जाना है। फ्लेम रेगुलर स्लो रखेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे दो सौ पचास ग्राम शुगर। शुगर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसको एक खद्दा आने तक पकाएंगे। चीनी अच्छे से घुल गई है। अब इसमें ऐड करेंगे गोले का बुरादा। वैसे ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसकी जगह कद्दूकस किया हुआ भी यूज़ कर सकते हैं। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, खुशबू भी थोड़ा बढ़ जाती है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। खीर बनाते वक्त हमें एक बात का ध्यान रखना है, फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे, लगातार चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी नहीं रुकना है। अदरवाइज़ चावल तली में बहुत जल्दी से लग जाते हैं, जिससे खीर का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाता है। इसमें ऐड कर रहे हैं half teaspoon vanilla essence.
आप इसकी जगह केवड़ा वाटर या इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। खीर की कंसिस्टेंसी भी थिक हो गई है और खद्दे भी पड़ने लगे हैं। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आप कोई भी ले सकते हैं। हमने काजू, बादाम, चिरौंजी और पिस्ता लिया है। काजू को नाइफ से कट कर लेना है, बारीक बारीक स्लाइसेस में कट करेंगे। आप चाहें तो चॉपर का भी यूज़ कर सकते हैं। सभी INGREDIENTS की लिस्ट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करें। सारे ड्राई फ्रूट्स को हमने इस तरह से कट कर लिया है। खीर को सर्व करने के लिए हमने मिट्टी की प्याली ली है। आप चाहें तो कोई भी डिशेस वगैरह जिसमें भी आप चाहें सर्व कर सकते हैं। मिट्टी की प्याली में अलग सी सौंधी सी खुशबू आती है जो मुझे बहुत पसंद है, तो इसलिए मैं अक्सर मिट्टी की प्याली में ही खीर को सर्व करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। कटे हुए ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश करेंगे। काजू, बादाम, पिस्ता, चिरौंजी लिया है और चांदी का वरक लगा रहे हैं जिससे इसका लुक बहुत अच्छा आता है। तो मिलते हैं आपसे एक लेटेस्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।